बोगनीपूर कोटवाली छेत पिपरी गाउं समीब कानपूर जासी हाई वेडीपी ढवा के पास एक बार फिर तेज रफतार का कहर देखने को मिला कानपूर से जालाउन जाते समय एक बाईग सवार को एक तेज रफतार ट्रग ने टककर मार दी टकर लगने से बाइक सवारी उवक और उसकी मासूम बेटी गंबी रूप से गायल हो गए है वहीं बाइक पे बैठी मैला की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई एक्सिडेंट होते देख सेकलोर आगीर मौके पर पहुँच गए तदा पुलिस को फोन किया गया आदा गंटा गुजर जाने के बाद भी पुलिस मौके पर नहीं पहुची लोगों में नाराजगी देखने को मिली आपको बताते चले कि बाइक सवारी उवक कानपूर से कालपी जालाओन अपने परिवार समय जा रहा था जाहें एक बार फिर तेजर अफ़तार का कहर देखने को मिला यहां तेजर अफ़तार कहर ने एक मासूम मैला की जान ले ली ग्राउंड जीरो से देखी इस खास रिपोर्ट को जंग बाध्यों सिंग के साथ विजर रिपोर्ट आई पीन अब देख रहा हैं ग्राउंड जीरो से इस वक्त की सबसे बढ़ी कवर जहां भोगनीपूर कोटवाली छेत्र के कानपूर जासी हाइवे पर यह भीषड हास्था लगातार एक बाय के वह त्रक में बिढ़नत होने कि मैला की यह मौके पर आप हालात दे सकते किस तरीके से यह भीवक्त नजा रहा है दिल दैला देने वाला यह एक्सीडेंट है जहां पर एक वार फिर कानपूर द्यान तेज रप्तार के कहर देखने मिला हुआ है जा रहे थे और यह यह बायक बताई आ रही है यूपी अटार डीके बार में जीरो नौ यह बायक सवार जो एक व्यक्ति था अपनी बेटी साथ में साथ में महिला को लेकर कानपूर से कालपी की तरफ जा रहे थे और यह घटना इस तरीके से हुई है यह लगातार रोड की कंडिशन देख सकते हैं यह खा तस्वीरे दोनी तक मौके पर नहीं आई है इस बीड़ आप देख सकते हैं यह भीशल हास्ता है एक वार शिरकान पुर्द्यान तेजरता कहर दिखने को मिला है का अगो भाडि गाड़ी घाडि है ऊप कि खी कि खी कि खी कि भार्फ ऑन्ग को भूकर इज रहे जह? पालपी में तारी पोलिस में उने तारे जो फ्सक्राइब गेंगे तारी अंगा